हेलो एड नमस्ते दोस्तों मेरे चैनल पूर्वा स्किन का टीप्स में आपको बहुत इसवागत है और मैं हूँ पूर्वा मैं आपके साथ चैर करने वाले हूं इस तो मेरे वीडियो को करो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और बैल बटन प्रेस करना ना भूले जो आपको बीमारी के वज़े से नहीं बलकी, ठकावड, नीम की कमी या फिर एक्सेसे सन एक्सपोचर के कारण आते हैं तो दोस्तों मेरे पहली रेमेडी है क्युक्यूमबर याने ककड़ी के स्लाइसिस ककड़ी के अपने ठीक स्लाइसिस बनाने है और उन्हें 30 मिनिट तक रेफ्रिजरेटर में रखना है थंडा होने के बाद अपने 10 मिनिट तक अपने आखों पर रखना है और थंडे पानी से वोश करना है इस प्रसेस को आप रेगुलर इस्तिमाल करने से आपको रिजर्ट अच्छा दिखने को मिलेगा ककड़ी याने क्यूक्यूमबर में एस्ट्रेंजर प्रपटीस होने के कारण वो आपके स्कीम को टाइट बनाते हैं और लाइटन भी करने में हैल्प करता है जो आपको डार सर्कस रिमो करने में हैल्प करता है मेरी दूसरी रेमेडी है पुदिना आयमास्क याने मीन्ट लिव्स आयमास्क Mint leaves यानि पूदिने के पत्तु को आपने ग्राइंड करना है और ग्राइंड करने के बाद लगप 5 मिनिट तक अपने डार सर्कस पर रहने देना है और बाद में थंडे पानी से वाश करना है इस प्रोसेस को आपने रेगुलर करने से आपको डार सर्कस कम होते देखेंगे Mint leaves, blood flow increase करते हैं जिसके कारण डार सर्कस पिके हो जाते है मेरी third और last remedy है Rose Water Mask Rose Water यानि गुलाब जल को आपने cotton के बदद से डार सर्कस पर रखना है और 15 मिनिट के बाद थंडे पानी से वाश करना है इस प्रोसेस को आप रेगुलर इस्तमाल करने से आपको डार सर्कस कम होते देख जाएंगे Rose Water आपके तवच्चा के लिए बहुत उप्योगी है यहाँ एक टोनर का भी काम करता है और यह आपके तवच्चा को फिर से जीवन और निखार देता है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही उम्मीद है कि यह वीडियो आपको helpful रहेगा और जल्दी मैं आपसाओंगी एक और Skincare Remedy के साथ तब तब के लिए बाइ बाइ शुक्रिया